ये है आरजे मीडिया और आप देख रहे हैं यूज अभी अभी ख़बर तहकिकात हकिकात पुलिस का नहीं रहा खौफ पिछले एक हफते के अंदर दूसरी चोरी की घटना को दिया अंजाम अभी कुछ दिन पहले सहारनपुर के थाना सदर बाजार क्षेतर के दिल्ली रोड पर पूरा का पूरा इट्लिय मुखार ले जाने की घटना कभी खुलासा भी नहीं हुआ कि थाना सदर बाजार क्षेतर के ही रोड वेजबस टान के पास सैमसंग मोबाइल के शोरूम में चोरो ने चोरी की दूसरी घटना को अंजाम दे डाला जी हां आपको बता दे कि जनपत सहारनपुर में चोरी के मामले रुपने का नाम नहीं ले रहे हैं इस से के चलते थान सदर बाजार क्षेतर में एक बार फिर चोरों ने मोबाइल की दुकान में हाथ सापकर डाला हाला कि अभी तक नुकसान का आकलन नहीं किया गया है लेकिन पुलिस पूरे मामले की जाच परताल में जुठी है एसपी सेटी विनीत भटनागर ने बताया कि लौकदान में शाम को साथ कोलन शूने शूने बजे सभी दुकाने बंद हो जाती हैं जिसके चलते ये लो भी अपनी दुकान को समय से बंद करके चले गए थे जिसके बाद लगबग आधी रात में चोरों ने दुकान के ताले तोड़कर चोरी कर ली फिलहाल मुकदमा पंजी कृत किया जा चुका है और पूरे मामले की जाज की जा रही है कुछ अग्यात लोग इनके शॉप में घुस करके इनके मुबाइल से ले करने चले गए इस समंध में मुकदमा एक धाराचार्स ताउन तित्रस्ती का अग्यों पंजीबित किया गया है खुतवाली सदरवाजार में वेशना जारी है जल्दी जल्दी हम इन मुबाइलों का पता लगाएंगे और मुल्दी को पकाड़ेंगे हैं अब इसा इन्होंने भी तैरीर में तो नहीं लिख करके दिया हुआ है लेकिन जो भी इन्होंने लिख करके देंगी उसमें से उसी कंसर्व का नहीं कुछ रोज की तरह में दुबान बंद करके जाना तर शाम को साथ सा समान देखे तो चाली ही निदे शर्टर में घरानी हुई शर्टर उड़ा तो साला समान मुबाइल रोज़ा सब इख रहा हुआ है मोबाइल ले गए हैं क्याश लेगे हैं लैप्टॉप सब चला गया है लबबक किसनी शोरी होई है 35 एक मोबाइल है 17 रुसिया क्याश था लाटर क्या पुलिस को आपके सूचना दी है क्या क्या रहे हैं कर रहे हैं कारवाई कर रहे हैं दे दिया यह है आरजे मीडिया और आप देख रहे हैं यूज अभी अभी ख़बर तहकिकात हकिकत